प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम से मैं ShivShankarTiwari आप सभी का इस चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आपको पता है कि जो शैतान था वो अय्यूब के परिवार में जितने भी लोग थे उनको वो टच नहीं कर पा रहा था। सिर्फ परिवार के लोग ही नहीं, अय्यूब के जितने जानवर भी थे, उसकी जो भी फसल थी, उसकी जो भी आप देखेंगे चीज़ें थी, शैतान उनमें से किसी को भी टच नहीं कर पा रहा था। क्यों? क्योंकि अय्यूब धर्मी था, अय्यूब खरा था और अय्यूब परमेश्वर का भय मानता था। लेकिन बाकी लोगों का जीवन ऐसा नहीं था। वहाँ लिखा है कि वो आराम से अपना जीवन जी रहे थे, दुनिया की रंगरलियों में लगे हुए थे उसके बच्चे, लेकिन अय्यूब उनके लिए लड़ता था। अय्यूब उनके लिए रात रात भर प्रार्थना करता था। अय्यूब उनके लिए प्रति भोर को बाइबल में लिखा है सुबह उठ के गिनती के अनुसार उनके लिए वो बलि चढ़ाया करता था, वो उनके पापों के लिए भी क्षमा माँगता था। अय्यूब उनके लिए रात रात भर आप कह सकते हैं कि प्रार्थना में वो जागता था, वो उपवास करता था, वो एक अच्छा एक धार्मिक जीवन वो जीता था। और उसके फलस्वरूप न सिर्फ उसके ऊपर परमेश्वर की प्रोटेक्शन थी, लेकिन उसके परिवार के लोगों के ऊपर भी जो यहोवा परमेश्वर हैं उन्होंने एक बाड़ा बांधा हुआ था, एक शील्ड बनाई हुई थी, और शैतान उसमें से किसी को भी टच नहीं कर पा रहा था। तो जब आप विश्वास में हैं, प्रभु यीशु को आप जानते हैं, तो जब जब आप देखेंगे आप आत्मिक स्तर में ऊंचा उठ रहे हैं, आप अच्छा प्रार्थना का जीवन जी रहे हैं, आप उपवास कर रहे हैं, बाइबल के हिसाब से चल रहे हैं, परमेश्वर की आज्ञाओं को मान रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे आपके परिवार के अंदर और उनके भी जीवन में अलग से खुशियाँ आप देखेंगे, एक सुरक्षा देखेंगे, वो बीमार नहीं पड़ रहे हैं, है ना, वो अच्छी तरीके से अपने जीवन को जी रहे हैं, वो पढ़ाई में आगे जा रहे हैं, हर एक चीज़ अच्छी होती चली जाएगी। लेकिन जब जब आप विश्वास में गिरते हैं, अपने एक आत्मिक स्तर में नीचे गिरते हैं, प्रार्थना का जीवन आपका डगमगाने लगता है, आप देखेंगे कि आपके परिवार के बाकी लोग भी जो सदस्य हैं वो भी कहीं ना कहीं उसके असर में आ जाते हैं, वो बीमार पड़ रहे हैं। आप देखेंगे घर में कहीं किसी को चोट लग गई, कोई एक्सीडेंट हो गया, नुकसान हो रहा है, तो आप बहुत ज़्यादा जिम्मेदार हैं अपने पूरे परिवार के लिए। ये ये ज़िंदगी सिर्फ आपकी नहीं है, आप सिर्फ अपने लिए जिम्मेदार रहे, अकाउंटेबल नहीं होंगे, लेकिन अपने परिवार के लिए भी आप जिम्मेदार और अकाउंटेबल होंगे। आपको अपने परिवार के लिए लड़ना है। आपका अच्छा आत्मिक स्तर में बने रहना न सिर्फ आपके लिए ज़रूरी है, लेकिन आपके परिवार के लोगों के लिए भी ज़रूरी है। आप अगर उनकी सलामती चाहते हैं, आप उनसे प्यार करते हैं, तो कम से कम अगर वो यीशु में उतने स्ट्रांग नहीं है तो आप यीशु में स्ट्रांग बने रहें, उनके लिए डटे रहें, अड़े रहें, खड़े रहें। आपको अय्यूब बनना है। क्या आप अपने परिवार के अय्यूब हैं? क्या आप अपने परिवार के मुखिया हैं? क्या आप अपने परिवार के लोगों की खुशी के लिए लड़ते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं, एक अच्छा प्रार्थना का जीवन जीते हैं? आज परमेश्वर का आत्मा आपसे पूछ रहा है।
मैं यीशु के नाम से आपको आशीष देता हूँ, आप इन वचनों को सुनें और शेयर करें। ये मेरा दावा है कि आप जब इस काम को करेंगे तो परमेश्वर आपको इसका प्रतिफल ज़रूर देंगे। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इन वीडियोस को शेयर करें। आप चाहें तो मेरी आर्थिक तौर पर इस मिनिस्ट्री में मदद भी कर सकते हैं। मैं आपको नंबर दूंगा, आप फ्लायर पर नंबर देख सकते हैं, थंबनेल पर। आप अपने प्रार्थना निवेदन भेज सकते हैं। आप जो भी माध्यम यूज़ करते हैं, Google Pay, PhonePe, G Pay, I don't know, आप जो भी यूज़ कर रहे हैं, आप उसके माध्यम से चाहें तो अपनी आर्थिक मदद भेज सकते हैं। अगर आप इंडिया के बाहर हैं तो भी आप मुझसे बात कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू, और मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगा। ये मेरा सौभाग्य है। प्रभु आप सबको बहुत आशीषित करे। सबको जय मसीह की। Have a nice day.